आगामी 15 अक्टूबर से भारत का महत्पून्ट योहार अर्थाद नवरात्री मनाई जवाने बाली है नवरात्री में गर्वा ना हो तो बात ही क्या गर्वा के महत्व को ध्यान में रखते हुए हर साल की तरह इस साल भी दानिक भासकर द्वारा भव्य भासकर गर्वा 2022 का आयूजन किया गया है जिसकी प्रैक्टिस सेशन की तीसरे दिन बड़े उच्छा के साथ नागपुर वासियों ने हिस्सा लिया गौर तलब है कि दैनिक भासकर द्वारा आयचेत इस भव्य भासकर गर्वा आयूशन में नागपुर वासियों बड़ चड़ कर हिस्सा लिते हैं जगर्वा की बारी किया और सिर्फ सभी सभाक्यों को पढ़ाते हैं दैनिक भासकर ने अपनी दैदी प्यमान संस्कुती आज भी उसी लगन से कायम रखी है जिस भावना से उन्होंने शुर्वात की थी इस प्रैक्टिस सेशन की तीसरे दिन सभी सभाक्यों ने मन लगा कर प्रैक्टिस की जहां ठोल के ताल पर फिरफ्त करम नवरात्रे की आगास की खोशना कर्दिवित दिखा दी जिने काफी खुशी है भासकर गर्वा से जुड़ने की शिवे सरवार्त साधिके शरण्यम तरंबकी गवरी नाराईनी नमस्तुते दर्शकों आगामी 15 अक्टूमर से नवरात्री का सीजन चलने वाला है और जिसके उपलक्ष में आज दहिनिक भासकर के इस हॉल में गर्वे का आयोजन किया है गर्वा प्रैक्टिस का आयोजन कि आपको अगामी 17 अरी के बाद आप प्रैक्टिस करने वाली अगर्वा और क्या सिखिय अभी तक अभी तक की तो 17 अरी तक के चल रहा है हमारा प्रैक्टिस और उसके बाद में हम लोगों को गर्वा आयोजित करवा के देते हैं देनिग भासकर के तरब से जो बहुत पहुँच गया है तो बिल्कुल एसा ही फिल होता है और मास्टर जी और बाकी के जो सिखाने वाले सर बहुत-बहुत अच्छा सिखाते और असा लगता है कि जैसे हम वही पे है दर्शो को इस वक्त हमारे साथ मोजूद है कुछ दयाबेन और जेठालाल भी जो कि आगामी सत्रतारी के बाद पूरे गुजराती स्टाइल में घरभा खेलने वाले है मैडम हमारे साथ मोजूद है मैडम आपको कैसा लग रहा है गरभा खेलने वाली आप क्या-क्या सीखी है अभी तक क्या-कैना चाहिंगो क्या-कैना चाहती हूं वह अच्छा लगता है यहांने आने ंदे में हाने से घ्डनीक भासकर में हर साल आते है इस साल पिवी पार उचा SAYS टाइम में आई हो हर सल मुझे टाइमने मिलता है यह स्ताइम में अपना एने निकाली कि गर देंग बहुत अच्छा सीकाते हैं, जो गुरु की पाटनर है, वह भी बहुत बेस्ट हमें स्टेप सीकाते हैं, आजा लगता है, हम गुजरात पोच चुके हैं, एनर्जी तो जब बेट बजाते हैं, तो बहुत ज़्यादे एनर्जी फील होती है, और ऐसा मन होता है कि खेंदे रही शब अच्छ लग रहा है और बहुत अच्छ attendance at the last year यह थी तो अपसे बहुत अचा लग रहा है और बहुत कुछ सीखने के मिल रहा है और एंके सण यहार यहां थी और अजिकल में कर नहीं है यहां का जो एन्वोर्मेंट है और इन्होंने जो आयोजन किया हुआ है और जो हमेशा गुजराथ से जो सर आते हैं शीकारी सर तो हमें बहुत अच्छा लगता है यह सिक्के और मैं यह काफी सालों से आ रही हूँ और हलसा आती ही हूँ यह सिकने किने हैं सेम नहीं होता है सेम नहीं स्टेप्स होती है और अभी जो यह नया होल है यहां पर हम जो जा सीक रहे हैं तो यह अच्छा है और सब अल गोड़ा है अजिए आपर रेफर किया दा कि देनिक भासकर में आकर गर्भा मतलब गर्भा की वर्क्षप पर टेंड करें तो यह आपर आके मुझे बहुत अज़ा नियु नियु श्टेप्स मैं फर्स्टाइम आया हूं तो मतलब एक मतलब बहुत लाइक गोल्डर ऑपोर्शनेटी जो देनिक भार्गस भासकर ने और यह गर्भा ओर्गनाइस करके मुझे दिया इस थैंक्यू देनिक भासकर फॉर सेलिवरेटिंग दिस नौरात्री लाइक दिस थैंक्यू अज गर्भा के संस्कुति गच्छा से बाहर पुरिदेश में उसा के साथ प्रसारित हो रही है परव पक तेज सालों से गर्भा सिखाने आ रहे हैं और देनिक भासकर दवारा आईजित इस भव्यर रास में खुद माउं अम्पे का आशिरबात शाविर हैं जिसके अनुरूप हर साल बड़े उत्ता के साथ यह आईचर होता है और हर साल हम नई स्टेट सिखाते हैं दर्शे को इस वक्त हमारे साथ मोजूद है एक गर्भा सिखाने वाले मास्टर जी जो कि गुजरात से आये हैं शिकारी सर जिन से हम बात करेंगे किस प्रकार से नया गर्भा का इवेंट यहां आयोजित क्या गया है आप हर साल आते हैं सर गर्भा सिखाने किस प्रकार से अ प्राइस स्टेप का सिखा रहे हैं अभी हम तिन दिन हुआ है आज से तिन दिन के अंदर हमने चार स्टेप सिखाया है गर बाखा जब हम गुजराच से रंग मिलन अमदाबाद से आये हुए है हर साल 20-23 साल से हम आ रहे हैं यहां जब छोटे बच्चे 5 साल से लगके पुरान से चाल साल के साथ के आते हैं हमारा गुरु जी का नाम है गौतम सिकारी जी हमको सब पढ़ाया है कि नाकपूर हमरों जैसे देनिक भासकर हमारो खुद का परिवार है उनी की तरह से हम काम करते हैं हर साल 22 साल जैसा हो गया यह नए नए स्टैल होती है जब पुराने लोग तब एकी ताली में खेलते थे, एकी ताल में घूमते थे, अभी के जो जनरेशन है, छोटे बच्चे को भी अपने से भी अच्छा खेलते हैं, उसको पढ़ाओ, सिखाओ, तो बहुत बढ़िया खेलते हैं, यह वरक्षोब हमारा 15 दिन, 16 दिन का रहेगा, इसमें हम नई नई सिखाएंगे, एक ताली, दो ताली, तीन ताली, फिर बाद में एक्ष्टादा जो उता है, उसमें राजस्तानी लेंगे, इसके बाद महाराष्ट के लेंगे, नई नई सिखाएंगे, सभी को, जिस प्रकार से बोला जाता है कि नवरात्रे में मां अम्बे खुद गरबा के पंडाल में आती है, और दैनिक भासकर ने इतना बड़ा आयोजन किया है, नागपुर शहर में कही ना कहीं, गुजरात उतारनी की कोशिस दैनिक भासकर नी की है, क्या कहना चाहेंगे, इसके अभी ऐसा हो गया कहा हम गुजरात के हैं, अम्जाबाद के फिर भी गुजरात के अंदर देखने जाओ, तो जो पहले संस्कूरूति थी, वह अभी नहीं रही, उनकी संस्कूरूति अपने बाहर चली गयी दूसरा स्टेक में, तो अभी दूसरा स्टेक के आंदर के देखो तो जैसे गुजरत का महल बोलता था एक रास, गर्बा, डांडिया वो सब गुजरत के थे अभी देखने जाओ तो नए स्टेक के अंदर उसब हो गए सब जगह आप देखो तो बंबई, दिल्ली, कट्नी, सत्नी, पिर जैपूर, इंदोर, भोपाल अपने देनिक भासकर का ग उनके सब से बहुत बढ़िया करते हैं, बच्चे लोग से लगा के बड़े लोग तलग यहां सिखने आते हैं, बहुत अच्छी तरे से सिखते हैं, बहुत अच्छी तरे से वो लोगों को डांस करते हैं, आज का दिन तिसरा दिन हुआ, मगर सब छोटे से बड़े तक दर्शिगव जिस प्रकार से दैनिक भासकर अपने नाम की तरह दैनिक भासकर जो सं मुझभान तयरा चोल रहे हैं तो देखते हैं नवरात्री का शिजन की प्रकार से होता है। तिसरा दिन आज का है और आगे प्रगत होंगे और प्रगत शील होते हुए पूरी तरह से नागपूर की जो जनता है गर्बे के रंग नवरात्र में बिखेरने वाली है अब यह देखना काफी रोचक रहेगा कि यह प्रतिपागी किस प्रकार से इस दुबर अफसर का लुफ्ट उटाते हैं दर्शको नवरात्री का पावन त्योहार और जिसकी ध्यून गुजरात के साथ ही पूरे देश में मनाई जारी है यह सकारत्मक उर्जाओ का जो त्योहार है उसी त्योहार को मनाया जारा आप जिस प्रकार से देख पा रहा है दैनिक भासकर के इस हौल में सभी प्रैक्टिस कर रहा है जो की आगामी 17 तारीक के बाद कही न कहीं एक गुजरात का माहोल इस नाखपूर में बनाने वाले है तो देखते ही किस प्रकार से यह गर्बा खेलते हैं और इस गर्बे का सीधा प्रसारान आपको इन्वी से न्यूज में देखने के मिलेगा कैमरा परसन अजित कुवर के साथ मैं मनिश टेमरी इन्वी से न्यूज के लिए नाखपूर के साथ मनिश टेमरी के रिपोर